नमस्कार प्यारे बच्चों, वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम हिंदी सुलभ भारती की दूसरी इकाई की एक कविता, वीरों को प्रणाम, इसके बारे में पढ़ने वाले हैं। इस कविता के कवि है रमेश दीक्षित। चलिए देखते हैं कविता में क्या दिया है। हमारा देश भारत, यह एक आज़ाद देश है, लेकिन कुछ सालों पहले हमारा यह देश आज की तरह आज़ाद नहीं था। भारत को यह आज़ादी दिलवाने के लिए बहुत सारे क्रांतिकारकों ने, शूरवीरों ने अपने प्राणों का त्याग किया। उनके इस बलिदान के कारण ही आज हम एक आज़ाद भारत देश देख सकते हैं। उन्हीं वीरों के इस बलिदान को याद करते हुए कवि ने यह कविता लिखी है। चलिए देखते हैं कवि इस कविता से हमें क्या संदेश देते हैं। कविता का नाम है वीरों को प्रणाम। देश की मिट्टी का कन कन है जिन्हें प्राण से प्यारा, प्रणाम ऐसे वीरों को सौ सौ बार हमारा। कवि कहते हैं हमारे देश में कुछ ऐसे वीर थे जिन्हें हमारा देश बहुत प्रिय था। हमारे देश की मिट्टी का एक एक कण भी उन्हें अपने खुद के प्राणों से अधिक प्रिय था। कवि कहते हैं वीरों के इस बलिदान को हम एक बार नहीं अनेक बार प्रणाम करते हैं। आगे की पंक्तियों में कवि लिखते हैं, यह ऐसी धरती है जहां पर गंगा जमुना बहती। भारत देश के बारे में बताते हुए कवि कहते हैं कि यहाँ पर गंगा और जमुना जैसी पवित्र नदियां बहती है। आगे कवि कहते हैं, देश पर मर मिटने की हरदम धुन सी रहती। धुन इस शब्द का अर्थ होता है लगन। कवि कहते हैं वीरों को अपने इस देश से इतना प्रेम है कि हर पल उन्हें देश के लिए कुछ करने की इच्छा होती है और वह हर पल अपने देश के बारे में ही विचार करते रहते हैं। कविता में आगे कवि कहते हैं, वीरों के बलिदान से चमका हिंद वतन का तारा। यहाँ पर हमारे देश को कवि एक तारे के जैसे बताते हैं। वीरों के बलिदान की वजह से ही हमारा देश आज़ाद होकर एक तारे की तरह चमक रहा है, ऐसे कवि कहते हैं। आगे कवि कहते हैं, नमस्कार ऐसे वीरों को सौ सौ बार हमारा। उनके इस बलिदान के लिए कवि हमें फिर से कृतज्ञता भाव रखने के लिए कहते हैं।
भगत सिंह, सुभाष चंद्र बोस, चंद्रशेखर आज़ाद, झांसी की रानी, ऐसे बहुत से वीरों ने हमारे देश को आज़ादी दिलवाने के लिए अपने प्राणों का बलिदान दिया। आगे कवि कहते हैं, यह आज़ादी नहीं मिली है हमें किसी से भीख में। हमारे देश को ये जो आज़ादी मिली है, यह ऐसे ही नहीं मिली। इसके लिए बहुत लोगों ने कष्ट उठाए हैं और उनमें से कुछ लोगों ने अपने प्राणों की भी परवाह नहीं की। आगे कवि कहते हैं, सीखा हम लोगों ने कुछ तो प्राणार्पण की सीख में। वीरों के इस बलिदान से हम लोगों ने कुछ ना कुछ सीख ली है। अंत में कवि फिर से वही बात दोहराते हैं, देश की मिट्टी का कन कन है जिन्हें प्राण से प्यारा, प्रणाम ऐसे वीरों को सौ सौ बार हमारा।